हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है व्योम की नई वेबसाइट व्योम by fundabox.n पे जैसे ही आप इसको search mark में search करते हैं तो यह आपका जो आप अभी screen पर देख पर रहे हैं आपका landing page है तो इस landing page पर मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप इसको utilize कर सकते हैं और क्या-क्या में features आपको दिए गए मैंने जैसे आपको बताया था कि व्योम की जो website है वो notion के notion application के ऊपर बनाई गई है तो notion अपने आप में जू की बहुत ही powerful tool है तो इसको कैसी utilize कर सकते हैं और किस तरीके से आप देखेंगे कि यह बिलकुल आपकी अपनी website है और आप उसको किस तरीके से खुद के लिए personalized कर सकते हैं बहुत personalized करने के लिए customize करने के लिए बनी वी website है यह जो वीडियो में बना रहा हूँ यह वीडियो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर how to use this website में भी आप कोई वीडियो मिल जाएगा यहाँ अलग-अलग segments आप देख पा रहे ह जैसे यह आप जैसे deaf related part में जाएंगे तो deaf related कुछ-कुछ अलग-अलग situations वाले questions बने में आपने जैसी deaf based questions पर गए तो यहाँ देखें यहाँ हमने initially links दे रखें कि अगर आप किसी भी segment में जाना चाहते हैं तो वहाँ सीधे क्लिक करेंगे तो आप उस segment में पहुच कि यहां comment section है duplicate section है जब आप अपने खुद के notion में login कर लेंगे तो जैसी आप इस duplicate पर क्लिक करेंगे तो यह duplicate हो जाएगा आपके अपने workspace में अब यह हमसे जैसे पूछ रहे है कि कौन से workspace में आप डालना चाहरे है तो यह workspace में मैंने यह duplicate कर लिया तो यह पूरा का पूरा ज जो है यहां पर भर पा रहा हूँ माल लीजिए मैं अपना इसमें जैसे करना चाहता हूँ तो यह सारी चीज़े जो है मैं यहां पर update कर सकता हूँ तो यहां यह adaptation possible है तो पूरी तरीके से आपका customized page जो है वह आपके अपने workspace में बन गया तो इसको सीधे सीधे आपको सिर्फ duplicate करना है यहां आप अपने workspace में पहुच जाएंगे अब हम वापिस से website पर अगर हम चल के देखते हैं तो यहां एक दूसरा option भी आपके पास में रहता है वह option रहता है related to comments का यैसे मैं वापिस से district ways उस पर आता हूँ यहां आप वास comment करने का option होता है आप यहां comment अपने आता है otherwise control shift plus M आप दबा के comment कर सकते हैं तो उस particular जगा पे आप अगर कुछ comment करना चाहते हैं तो जैसे ही आप comment करेंगे it will reflect in my workspace उस पर जो भी कुछ action लेना होगा तो मैं यहां से ले सकना हूँ तो आपने देखा कि बहुत ही कस्टमाइजेबल जो है website है अब इसमें दूसरे और भी segments जो है वो हमने add कर रहे हैं जैसे hobbies है hobbies में भी अब यहां पर बहुत तरीके की hobbies दे रहे हैं तो आपकी अपनी personal hobbies जो हैं आप उस पर जाईए और उसको आप duplicate कर लीजी अपने particular workspace में जिससे कि वो आपके लिए easy हो जा तो इसी लिए यह जो notion है उसको इस्तमाल किया गया जिससे कि आपका खुद का workspace जो है उसमें जो आपके लिए जो particularly आपके लिए काम की चीज़ने हैं वो आप अपने workspace में update करते जाहिए जब जब इसको हम update करेंगे तब भी आप इसको अपने यार copy कर सकते हैं duplicate कर सकते हैं जिससे की सारी की सारी contents जो हैं वो आपके पास में easily available हो जाएं और उसके आप build up कर सकें यहां हमने आपको links दे रखे हैं YouTube channel के the fundabox नाम से YouTube channel है हमारा जिसमें हमारी तरफ से जो भी वीडियो या जो भी ट्रिक्स और टिप्स जो दी जाती हैं वो आपको वहां पर easily available हो जाए साथ ही साथ में जो पुराने व्यों के काफी सारे sessions थे जिसमें मतलब almost हमने 50 sessions जो है वो लिये थे उसके questions के लिए कई बार लोग कहते हैं कि questions का मिलेंगे यह आप आईए इन questions पर क्लिक करिए यह image आपको खुल जाएगी आप image को यहां देख भी सकते हैं आप इसको download भी कर स जाते हैं उसमें जाएए और उसको सीधे सीधे contents से आप अपने पास में पहुच जाएंगे तो आई होप की जो basic brief idea मैंने आपको दिया है वो आपके लिए helpful होगा और आपको खुद को भी इसको use करने में मज़ा आएगा तो अपने comments और आपके feedbacks जो है वो आप हमें जरूर शेयर कीजेगा उससे हम इसको और improvise करने में हमें help होगी thank you